गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन कैसे हैं आप लोग? बढ़िया है ना? ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है ना अच्छे से? सभी बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और उसको पढ़िए। आप लोग का सिलेबस चल रहा है। जिन बच्चों ने संस्कृत की बुक या कॉपी नहीं खरीदी है, वो ख़रीद लीजिए, ठीक है? वरना आप लोग का कोर्स पीछे हो जाएगा, आप लोग पेंडिंग वर्क हो जाएगा ना। इसलिए सभी बच्चे संस्कृत के जो बच्चे हैं, संस्कृत की बुक एंड कॉपी खरीद लीजिए। जो भी आप लोग को होमवर्क दिया जाएगा, या तो बुक में दिया जाएगा, या तो फेयर कॉपी में दिया जाएगा, ठीक है? कल मैंने आप लोग को चैप्टर वन पढ़ाया था ना, वंदनम, उसका अभ्यास सभी ने किया कि नहीं? उसको जो अनुवाद है उसको पढ़िए और जो उसकी कविता उसको भी पढ़िए तो आप लोग को अर्थ समझ में आएगा एक एक कविता का। तो मैं आप लोग के लिए आज सेकंड चैप्टर लेके आई हूँ संस्कृत का। देखिए क्या लिखा है, मम दिनचर्या। तो इसमें हम लोग को हमारी दिनचर्या के बारे में बताया गया, स्टूडेंट लाइफ की दिनचर्या के बारे में बताया गया, कैसे हम लोग सवेरे उठते हैं जल्दी, कैसे काम करते हैं, कैसे फ्रेश होते हैं, स्कूल जाते हैं, है ना, फिर लंच होता है, फिर हम लोग कैसे शाम को आते हैं, फिर खाना खाते हैं, फिर खेलने जाते हैं। तो ये हमारी क्या है, मम दिनचर्या, मतलब हमारी दिनचर्या मतलब दिन भर में जो हम लोग काम करते हैं वो सब है, ठीक। हम लोग इस चैप्टर को रीड करेंगे और इसका अनुवाद देखेंगे कि इसको क्या कहा गया है, कैसे पढ़ाया जा रहा है। फिर देखिए, अहम प्रातः सार्ध पंचवादे पंचवादने उत्तिष्ठामि तथा मातरं पितरं च नमामि, पश्चात् शौचं दन्तधावनं स्नानं च करोमि। यहाँ पर क्या बताया गया है, मैं प्रातः साढ़े पाँच बजे उठता हूँ, फिर माता और पिता को नमस्कार करता हूँ, उसके बाद शौच, दंत मंजन और स्नान करता हूँ, उसके बाद ईश्वर को नमस्कार करता हूँ। स्वल्पाहारम आहारम कृत्वा सप्तवादने विद्यालयं गच्छामि। फिर हम लोग क्या करते हैं, ईश्वर को नमस्कार करते हैं, उसके बाद ठीक है, नहाने के बाद हम लोग फिर क्या करते हैं, नाश्ता करके सात बजे विद्यालय जाता हूँ। हम लोग क्या करते हैं, सात बजे विद्यालय जाते हैं। तो एक विद्यार्थी है, वो अपनी दिनचर्या बारे में बता रहा है। लगभग सभी विद्यार्थी की दिनचर्या ऐसी ही होती है, ठीक है। देखिए, विद्यालय आचार्य नमामि मित्र सा ध्यानं करोमि। विद्यालय में आचार्य को नमस्कार करता हूँ, मित्रों के साथ अध्ययन करता हूँ। दस बजे विद्यालय में अवकाश, मध्यावकाश होता है, तब खेल के मैदान में बाहर बारह बजे अवकाश होने पर घर आ जाता हूँ और एक बजे भोजन करता हूँ। तो मतलब इसमें क्या बता रहे हैं विद्यार्थी कि दशावते दशावने विद्यालय मध्यवकाशः भवति तदा क्रीडाङ्गणे खेलामि, द्वादशवादने अवकाशः जाता गच्छामि गृह गृहमा गृह गृहमागच्छामि।
एकवादने भोजनं करोमि, तदनन्तरं विद्यालयस्य गृहकार्य करोमि। तो ये बच्चा बता रहा है कि मित्र संग अध्ययन करता हूँ, दस बजे मेरे विद्यालय में अवकाश होता है, तब खेल के मैदान में खेलता हूँ और बारह बजे अवकाश होने पर मैं घर आता हूँ, एक बजे भोजन करता हूँ, उसके विद्यालय का गृह कार्य करता हूँ। ठीक है, उसके बाद क्या लगता है? सायंकाले उद्याने क्रीडाङ्गणे वा खेलामि, पश्चात भोजनं करोमि, अष्टवादने विद्या विद्या विद्याभ्यासं करोमि। ठीक है, फिर उसके बाद क्या होता है? एक बजे भोजन करते हैं, उसके बाद विद्यालय गृह कार्य करता हूँ। शाम को बगीचे या खेल के मैदान में खेलता हूँ, उसके बाद भोजन करता हूँ, आठ बजे विद्याभ्यास करता हूँ। ठीक है, फिर क्या लिखा है उसने? फिर अष्टवादने विद्याभ्यासं करोमि, आठ बजे विद्यालय का अभ्यास करता हूँ। जो दिया होता है होमवर्क, जिसे कहते हैं विद्याभ्यास, मतलब क्या होता है? होमवर्क। ठीक है, रात्रिकाले ईश्वरं नमामि, मम माता दुग्ध यच्छ यच्छति, दुग्धं पीत्वा शयनं करोमि। फिर वो क्या बोलता है? रात्रि को ईश्वर को नमस्कार करता हूँ, मेरी माता मेरे लिए दूध देती है और दूध पीकर मैं सोता हूँ। ठीक है, तो ये सब हम लोग की दिनचर्या बताई जा रही है कि हम लोग कैसे सवेरे उठते हैं, फ्रेश होते हैं, स्कूल जाते हैं, लंच होता है, फिर हम लोग छुट्टी हो जाती है, फिर हम लोग घर आते हैं, भोजन करते हैं, होमवर्क करते हैं, खेलने जाते हैं। तो ये पूरी दिनचर्या बता रहा है कि एक विद्यार्थी अपने सवेरे से लेकर रात तक क्या-क्या कार्य करता है। यही सब कार्य करते हैं ना आप लोग। ठीक है, इस चैप्टर को आप लोग पढ़िएगा, समझिएगा, इसका अनुवाद देखिएगा। ठीक, आप लोग को होमवर्क में, आप लोग के फेयर कॉपी में, आप लोग को संस्कृत की फेयर कॉपी में आप लोग को होमवर्क करना है। कॉपी में शब्दार्थ लिखना है और ये आपको जो फिल इन द ब्लैंक्स दिख रहे हैं सही विकल्प पर लगाइए, जो आपको फिल करना है तो ये बुक में करना है। ठीक है, ये शब्दार्थ जो लिखा हुआ है ये कॉपी में करिएगा और ये फिल इन द ब्लैंक्स जो है आपको खाली स्थान भरना है, रिक्त स्थान भरना है, ये आप कहाँ करेंगे? बुक में। ठीक है, अभी इतना देखिएगा, समझिएगा। Okay class, thank you.